नमस्कार दोस्तों, आप सभी का chart of the week के वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम chart of the week के अंदर एक ऐसे स्टॉक के बारे में बात करते हैं जहां से ब्रेकआउट होने पे ये आपको अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। तो आज के chart of the week के अंदर हम जिस शेयर को लेके आ रहे हैं उसका नाम है wockpharma. wockpharma ने आज से कुछ समय पहले बहुत अच्छे रिटर्न बना के दिए थे, 2000 के लेवल भी इसने छू लिए थे, उसके बाद इसमें गिरावट आई थी। तो अगर हम आज जिस दिन हम ये वीडियो बना रहे हैं उस दिन इसके स्टॉक के भाव को देखें तो पाँच सौ तैंतीस रुपये इसकी स्टॉक की भाव है। दोस्तों, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि कम से कम वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। इस वीडियो के अंदर हम एनालिसिस करेंगे इसके सपोर्ट कहाँ पे, रेजिस्टेंस क्या है, क्या टारगेट निकल के आ सकते हैं, ट्रेंड लाइन का काम कैसे यूज हो रहा है इसके अंदर, कौन सा चार्ट पैटर्न बना है, मूविंग एवरेज को देखेंगे और फिबोनाची जो सबसे महत्वपूर्ण है वो भी हम इस एनालिसिस करेंगे। तो अगर आपको हमारी एनालिसिस पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर आप चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। और अगर आप फ्री TELEGRAM CHANNEL के साथ भी जुड़ना चाहते हैं हमारे, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहां जाके आप जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों, wockpharma का ये जो चार्ट देख रहे हैं, हम एक वीकली चार्ट देख रहे हैं, ठीक है। तो वीकली चार्ट के अंदर आपको स्पष्ट नजर आ रहा होगा कि इसने दो हज़ार बाईस सौ के लेवल भी दो हज़ार तेरह के अंदर छुए थे। उसके बाद इसमें बहुत तगड़ी गिरावट आई थी और इस गिरावट के दौरान ये साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये तक आ चुका था। उसके बाद में फिर से इसके अंदर बायर एक्टिव हुए और इसको दो हज़ार के लेवल के पास में दो हज़ार पंद्रह में लेके गए थे। अब इस चार्ट के अंदर देखिए आपको स्पष्ट रेजिस्टेंस नजर आ रहे हैं जिसका ये बहुत अच्छी तरह से इसको फॉलो कर रहा है। तो वो रेजिस्टेंस का लेवल मैं आपके लिए निकाल के रख देता हूं, ठीक है दोस्तों। तो आपको जो एक ग्रीन लाइन नजर आ रही है, ये ग्रीन लाइन इसके लिए बहुत ही मजबूत रेजिस्टेंस का काम कर रही है। वो कैसे कर रही है देखिए, मैं आपको इसके अंदर दिखाता हूं। इस लेवल का यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, देखिए आप कर्सर देखिए, सेकंड बार हमारा इसने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, ठीक। और जैसे इसने इस लेवल को ब्रेक किया, बहुत तेजी से हमारा wockpharma का स्टॉक बहुत ऊपर गया था। इसके बाद स्टॉक नीचे आया, यहाँ पे इसने ब्रेक डाउन किया इसको, उसके बाद फिर से ब्रेकआउट के बाद जब दोबारा देखिए रेजिस्टेंस जब ब्रेक होता है तो सपोर्ट का काम करता है। तो चार्ट को थोड़ा बड़ा करें, यहाँ पे देखिए आपको स्पष्ट इसी जो सपोर्ट लाइन है इसका इसने सपोर्ट लिया। इसके बाद दोबारा स्टॉक देखिए यहाँ पे कंटिन्यू इसी का इसने सपोर्ट लिया है। इसके बाद एक बार फिर से यहाँ पे सपोर्ट लिया है। जैसे ही हमारा सपोर्ट ब्रेक हुआ है, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कंटिन्यू इसका ये रेजिस्टेंस का काम किया है। और अब देखें wockpharma का स्टॉक फिर से हमारा इसी लेवल के पास आ चुका है और इसी लेवल पाँच सौ साठ सत्तर का एक जोन बना चुका है, इसी का ये रेजिस्टेंस ले रहा है, इसको क्रॉस नहीं कर पा रहा है। तो दोस्तों सीधा सीधा आपको जब तक हमारा wockpharma का स्टॉक इस लेवल को ब्रेक नहीं कर सकता या कर देता है तब तक आपको इसके अंदर एंट्री की नहीं सोचनी चाहिए, क्योंकि देखिए बहुत मजबूत रेजिस्टेंस है, इस लेवल को कितनी बार टेस्ट कर चुका है। इसलिए मैं बता रहा हूँ दोस्तों 560-70 का लेवल wockpharma के लिए बहुत मजबूत है और जैसे ही ये लेवल ब्रेक होता है तो बहुत तेजी से इसमें टारगेट ऊपर की तरफ आएंगे। वो टारगेट हम फिबोनाची से भी आपको निकाल के दिखाएंगे। अगर मैं बात करूं कि चार्ट पैटर्न, इसके अंदर कौन सा चार्ट पैटर्न बन रहा है, तो देखिए हजार रुपए के लेवल से ये एक सौ पचास रुपए पे आ चुका था। यहाँ पे आके इसने बॉटम बनाया और यहाँ पे आके इसने चार्ट पैटर्न बन, चार्ट पैटर्न बनाया और मुझे जो पैटर्न नजर आ रहा है वो डायमंड पैटर्न है, बॉटम डायमंड पैटर्न। तो देखिए डायमंड पैटर्न बना कैसे है, एक हमारा, मैं देखिए आपको डायमंड पैटर्न बना के दिखा देता हूँ कि किस तरह से हमारा डायमंड पैटर्न बन रहा है इसमें। तो दोस्तों पैटर्न की बात करें कि इसके अंदर कौन सा पैटर्न बन रहा है, वो है डायमंड पैटर्न। देखिए डायमंड पैटर्न मैंने यहाँ पे आपके लिए बना दिया है और यहाँ पे ये डायमंड की शेप जैसा नजर आ रहा है, इसको डायमंड बॉटम पैटर्न बोलते हैं। ये एक बुलिश रिवर्सल चार्ट पैटर्न है, मतलब जो एक हमारा ये डाउन ट्रेंड चला रहा था, डाउन ट्रेंड खत्म और डायमंड पैटर्न बनने के बाद यहाँ से एक अप ट्रेंड की शुरुआत हो गई है। अगर दोस्तों हम बात करें ट्रेंड लाइन की, तो जो आपको ब्लू ट्रेंड लाइन नजर आ रही है, हमारा wockpharma का स्टॉक 2015 से इसी ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस लेते हुए चल रहा था, ठीक है। और मैं देखिए आपको ड्रॉ करके दिखाऊं, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, इसके बाद इस जगह पे इसी ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस लिया है और फिर अगर मैं बड़ी करूं ट्रेंड लाइन को तो देखिए फिर से ये रेजिस्टेंस रहा, इसके बाद ये रेजिस्टेंस रहा, ये रेजिस्टेंस रहा और आप यहाँ पे देखिए कंटिन्यू ये इसी का रेजिस्टेंस लिया है। और जैसे ही हमारी ट्रेंड लाइन जो रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकल जाती है, जब दोबारा स्टॉक गिरेगा तो ट्रेंड लाइन फिर हमारा सपोर्ट का काम करेगी, ठीक है। ये बात दोस्तों आप ध्यान रखना कि जब ट्रेंड लाइन ब्रेक हो जाती है तो स्टॉक जब अगली बार आएगा तो सपोर्ट का काम करेगी। तो यहाँ आप देखें ये हमारी ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई, जब दोबारा से wockpharma का स्टॉक आया तो इसी ट्रेंड लाइन का यहाँ पे सपोर्ट लेके हमारा wockpharma का स्टॉक ऊपर की तरफ यहाँ से निकल गया है। इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों कि अगर हमारा रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाता है तो वो सपोर्ट का काम करता है, ट्रेंड लाइन ऊपर की तरफ ब्रेक हो जाती है जो पहले रेजिस्टेंस का काम कर रही थी अब वो उसके लिए सपोर्ट का काम करेगी। तो दोस्तों ये तो हमने देखा था कि बड़े टाइम फ्रेम में हमारा एक ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस ले रहा था। अगर मैं छोटे टाइम फ्रेम के अंदर देखूं तो हमारा wockpharma का स्टॉक एक अप चैनल के अंदर काम कर रहा है। और देखिए अप चैनल की मैं ट्रेंड लाइन निकालता हूं यहाँ पे आके, तो ये हमारी एक इसके लिए ट्रेंड लाइन हो गई है। और आप देखें कि इस ट्रेंड लाइन के एकदम टॉप के लेवल पे जाके ही इसने इसमें गिरावट आई है। अब मैंने आपके लिए ये चैनल बना दिया है, देखिए इस चैनल का ये रेजिस्टेंस रहा, इसके बाद ये रेजिस्टेंस रहा। अब हमारा wockpharma का स्टॉक आप देख सकते हैं कि कंटिन्यू ये जो ट्रेंड लाइन था इसी ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस ले रहा है। अब दोस्तों मैंने आपको पहले भी दिखाया था कि जब तक हमारा इस रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर जाता जब तक हमको एंट्री नहीं लेनी है, ठीक है। दूसरी एंट्री हमें कब लेनी है कि जैसे ही अगर ये ट्रेंड लाइन यहाँ से ऊपर की तरफ ब्रेक कर जाएगा wockpharma का स्टॉक, ये ट्रेंड लाइन प्लस रेजिस्टेंस यहाँ पे आके दोनों ये हर्डल बन रहे हैं इसके लिए। देखिए यहाँ पे मैं अगर मैं इसके लिए रेजिस्टेंस लाइन निकालूं और यहीं पे ट्रेंड लाइन है तो ये दोनों मिल गए हर्डल, और हर्डल को क्रॉस करना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए आप देखिए वीडियो बनाया मैंने, तो आप ये नहीं कि कल मार्केट के अंदर मंडे को आप जाएं और इसके अंदर भाग के एंट्री ले लें, बिल्कुल नहीं लेना दोस्तों। इंतजार करें, ब्रेकआउट का इंतजार करें, क्योंकि यहाँ पे हर्डल बन रहा है, रेजिस्टेंस लाइन आ रही है, साथ में ये अपर चैनल की जो ट्रेंड लाइन है ये भी आ रही है, इसका भी रेजिस्टेंस ले रहा है, ठीक है। तो जब तक मैं फिर बता रहा हूँ ब्रेकआउट नहीं होता, अपनी पोजीशन नहीं बनाए। wockpharma का स्टॉक बहुत वॉलेटाइल स्टॉक है, बहुत तेजी से ऊपर जाता है तो उतनी तेजी से ये नीचे की तरफ भी आता है। अब अगर आपको एंट्री बनानी है तो मैं एक तो ब्रेकआउट वाली एंट्री हो गई है, और अगर हमारा wockpharma का स्टॉक गिरते हुए जो नीचे वाली ट्रेंड लाइन के आसपास आके यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ नजर आता है और रिवर्सल के संकेत होते हैं, तो आप इसके अंदर एंट्री ले सकते हैं। और अब हम बात करते हैं इसके अंदर टारगेट की, जो टारगेट और साथ में फिबोनाची वो हम दोनों एक साथ देखेंगे। तो दोस्तों टारगेट की बात करें तो टारगेट हमारा जो रेजिस्टेंस का लेवल ब्रेक होने के बाद जो अगला रेजिस्टेंस का जो लेवल, लेवल नजर आ रहा है वो लगभग आपको यहाँ पे नजर आ रहा है लगभग साढ़े आठ सौ रुपये के आसपास, ठीक है। इसके बाद अगला जो रेजिस्टेंस का लेवल है वो हमारा नजर आ रहा है हमें एक ग्यारह सौ रुपये के आसपास। उससे अगला जो रेजिस्टेंस का लेवल है वो है तेरह सौ रुपये के आसपास। दोस्तों सबसे खास बात मैं आपको बताऊं कि जहां पे हमारा रेजिस्टेंस का लेवल निकल के आ रहा है वहीं पे हमारे फिबोनाची के लेवल भी निकल के आ रहे हैं। अब देखिए जो हमारा इस पूरे डाउन ट्रेंड का जो twenty three point, twenty three point है, जो फिबोनाची का जो लेवल है उसका लेवल भी 580 के आसपास आ रहा है। तो हमारा जो रेजिस्टेंस है तगड़ा वो भी 580 का आ रहा है। और आप देख सकते हैं चार्ट के अंदर स्पष्ट तौर पे यहाँ पे ये कितना रेजिस्टेंस ले रहा है। अब जैसे ही 23 के बाद अगला फिबोनाची का लेवल क्या आता है 0.38% का, ठीक है। तो वो हमारा लेवल कितना निकल के आ रहा है, वो लेवल निकल के आ रहा है साढ़े आठ सौ रुपए का। और यही लेवल लगभग हमें अगला इसका सपोर्ट का अगला सॉरी इसके लिए अगला रेजिस्टेंस लेवल निकल के आ रहा है। इसके बाद 0.38% के बाद फिबोनाची का अगला लेवल है 50%, 0.50%, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि wockpharma के लिए अगला रेजिस्टेंस का लेवल यही निकल के आ रहा है। और आपको मैं ड्रॉ दिखाऊं आपको, ये लेवल रहा 0.50%।
ठीक, जो इसके लिए अगला मजबूत रेजिस्टेंस का काम करेगा। 0.50% के बाद फिबोनाची का अगला लेवल आता है 0.61% का। तो आप देख सकते हैं 0.61% पे wockpharma का अगला रेजिस्टेंस ये बन रहा है, ठीक है। और इसके बाद आता है 0.786, तो वो भी हमारा ये लेवल बन रहा है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत कम ऐसा होता है कि किसी भी स्टॉक के अंदर रेजिस्टेंस के लेवल प्लस फिबोनाची के लेवल दोनों एक साथ आ रहे हैं, ठीक है। और इसलिए ही wockpharma के स्टॉक पे भी ये लेवल 0.23% का लेवल एक साथ आ रहा है, इसलिए इसको ब्रेक नहीं कर पा रहा। और जैसे ब्रेक करेगा तो आप फिबोनाची के हिसाब से अगला टारगेट हमारा 850 का, उससे अगला टारगेट निकल के आएगा 1100 का, उसके बाद 1300 रुपए का। अब बात करते हैं स्टॉप लॉस की। दोस्तों टारगेट बहुत बड़े हैं तो आपको स्टॉप लॉस भी इसके अंदर कम से कम 400 रुपए तक का तो आपको इसके अंदर स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा, जो हमारा ये वाला लेवल निकल के आता है, जो मैं आपके लिए ड्रॉ करके बता रहा हूँ, ये वाला लेवल, ये वाला लेवल आपको अपना स्टॉप लॉस रखना होगा। तो दोस्तों इस तरह से हमने इस वीडियो के अंदर wockpharma की पूरी एनालिसिस करने की कोशिश करी है। अगर आपको हमारी एनालिसिस पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, और क्या कमी रह गई है हमारी एनालिसिस में और आप क्या चाहते थे देखने को तो आप कमेंट्स में करके बता दीजिए। अगले वीडियो में हम उसके अंदर सुधार करेंगे। बाकी आप सभी का हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।